उनमें जो जज्बा और जो सोचने की प्रवृत्ति वो हमेशा दलित वर्ग के प्रति रही है। उदय नारायण चौधरी जी ने एक डिसीजन लेने की बात सोची कि भाई अगर एकल पद पर आरक्षण नहीं है तो फिर कभी भी एकल पद पर जो है अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े जाति, इन लोगों को उसका लाभ नहीं मिलेगा। तो इस दिशा में उदय नारायण चौधरी जी ने एक आदेश भी निर्गत करवाया था जिसके तहत जो है उनको रोटेशन में लाभ मिलने की बात की गई। का रिजर्वेशन का लाभ उदय नारायण चौधरी जी ने दिलाया, जो समाज के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि कही जाए और जिसका कि लोगों को यह जानकारी नहीं थी। और इस जानकारी तब हुई जब हमारे उदय नारायण चौधरी जी ने इस दिशा में हमारे दलित समुदाय को, पिछड़े वर्ग को इसका लाभ दिलाने में सफलता प्राप्त की। उदय नारायण चौधरी जी का जो विजन है, दूरदृष्टि है, पक्का इरादा है, जो वह ठान लेते हैं वो कार्यक्रम को संपादित करके ही रहते हैं, उसका कार्यान्वयन सुनिश्चित करके ही वह जो है अंतिम पायदान पर पहुंच करके ही वह अपना कार्यक्रम को पूरा करते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर उदय नारायण चौधरी लगातार 10 सालों तक बिहार विधानसभा के अध्यक्ष रहे हैं। 2005 से 2015 तक वे इस पद पर रहे। उदय नारायण चौधरी दलितों के नेता हैं, दलित समुदाय से आते हैं, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि विधानसभा अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने दलितों, पिछड़ों के लिए कितना काम किया। आज हम इसी मसले पर बात करेंगे पथ निर्माण विभाग के पूर्व सुपरिटेंडेंट इंजीनियर श्याम कुमार जी से। तो चलिए बात करते हैं और जानते हैं कि उदय नारायण चौधरी ने दलितों, पिछड़ों के उत्थान के लिए क्या कुछ किया है। श्याम जी, rad news में आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आपसे मेरा पहला सवाल यही है कि आप बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर उदय नारायण चौधरी जी को कैसे जानते हैं और उनसे आपकी जान पहचान कैसे हुई?
प्रथम बार जब वो स्पीकर पद पर एलिवेट किए और 2005 में जब उन्होंने शपथ ग्रहण किया और इसके उपरांत वो जब अपने आवास पर पहुँचे तो मैं कुछ लोगों के साथ उनके आवास पर पहुंचकर उनको बधाई दिया। उसी क्रम में उनसे मेरी परिचय हुई और आगे का कार्यक्रम करने की जो नीति बनी वो उसी दिन कुछ देर बैठने के उपरांत ही कुछ बातें हुई और उसके बाद मैं उनसे परमिशन लेकर मैं फिर मैं अपने घर वापस लौट आया। और उसके अगले दिन के बाद यह कार्यक्रम आरंभ हुआ कि कैसे दलित वर्ग का, पिछड़े वर्ग का समाज के लिए उत्थान का कार्यक्रम आगे बढ़ाया जाए। ऐसी स्थिति में उन्होंने, मैं एक और शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों से कि उनमें जो जज्बा और जो सोचने की प्रवृत्ति वो हमेशा दलित वर्ग के प्रति रही है। और जब वो विधानसभा स्पीकर के पद पर एलिवेट नहीं हुए थे, उसके पहले वो माननीय विधायक के रूप में थे और माननीय विधायक के रूप में रहते हुए वह उन्होंने एक विधेयक लाया गया था बिहार विधानसभा में। वो विधायक विधेयक था कैरी फॉरवर्ड वैकेंसीज एवं बैकलॉग रोस्टर के संबंध में। क्योंकि माननीय न्यायालय के द्वारा कुछ ऐसे पॉलिसी डिसीजन हुए थे जिसके क्रम में दलित वर्ग को लाभ नहीं मिल पा रहा था, तो दलित वर्ग के कर्मचारी और पदाधिकारियों को प्रोन्नति में वह कैरी फॉरवर्ड वैकेंसीज और बैकलॉग वैकेंसीज का लाभ लाने के लिए जो विधानसभा में विधेयक पेश किया गया था, वह विधेयक था बिहार आरक्षण अधिनियम की धारा चार वन में वह प्रविष्ट करना। और उस प्रविष्ट का अर्थ ये था कि जो भी अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग के लिए जो भी बैकलॉग वैकेंसी या कैरी फॉरवर्ड वैकेंसी, उनका लाभ उनको दिलाया जाए। उसके लिए जो है बिहार आरक्षण अधिनियम ये उन्नीस सौ इक्यानवे में ही बनी थी और उसके उपरांत वर्ष 2004 में श्री उदय नारायण चौधरी जी ने विधानसभा अध्यक्ष के पद पर रहते हुए, तो नहीं मैं कहूँगा, मैं ये बताना चाहूँगा कि ये पहले माननीय विधायक थे और माननीय विधायक के रूप में उन्होंने इस विधेयक को पारित कराया और जिसके आधार पर आगे अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग के लोगों को उनके प्रोन्नति में अपने कोटा के अतिरिक्त बैकलॉग वैकेंसी और कैरी फॉरवर्ड वैकेंसी का वह लाभ मिलता रहा, जिसके कारण उसका रिप्रेजेंटेशन, प्रतिनिधित्व जो है वह सही रूप से उनको प्राप्त होता रहा।
जी जी। हम्म। जी जी। बात करें सर स्पीकर के तौर पर उन्होंने पूरे दस साल रहे हैं इस पद पे, तो बात करें उनके काम काज की तो आकलन करें तो कैसे आप आकलन करते हैं, कैसे गिनाना चाहेंगे कि स्पीकर के तौर पर उन्होंने क्या कुछ किया दलितों की भलाई के लिए? आम तौर पर दलित नेता पर ये आरोप लगते हैं कि जब वो पद पे चले जाते हैं तो अपने ही समाज के लोगों के लिए काम नहीं करते, तो आप कुछ गिनाना चाहेंगे उनकी उपलब्धियां को?
बिल्कुल गिनाना चाहेंगे। अभी हमने सिर्फ एक भूमिका के तौर पर उनके सोच को हमने बताया कि जब माननीय विधायक थे तो ऐसी स्थिति में उनका सोच क्या था, और अब आगे हम लोग बढ़ते हैं कि उनके स्पीकर के पद पर रहते हुए उनके कार्यकाल में उनके द्वारा जो कार्यक्रम संपादित हुए उस पर मैं अब आगे बढ़ता हूँ। और ऐसी स्थिति में मैं यह जानकारी देना चाहता हूँ कि ये जो बिहार विधानसभा में पहली दफ़ा एक सबसे महत्वपूर्ण बात ये हुई कि अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग के लिए एक नीति निर्धारण किया जाता है। वो जब भी होता है तो विधेयक ला करके, विधेयक पारित करा करके किया जाता है। लेकिन आश्चर्य की बात कि बिहार विधानसभा सचिवालय में ही जो कर्मी हैं, पदाधिकारी हैं, उनके लिए प्रोन्नति में आरक्षण की व्यवस्था नहीं थी और ना ही नियुक्ति में थी। तो इस स्थिति में हमारे उदय नारायण चौधरी जी ने जो प्रस्ताव लाया, उस प्रस्ताव में यही था कि उनको जो है नियुक्ति और प्रोन्नति में इसका लाभ दिलाया जाए। तो एक बार उनसे बातें हुई तो मैंने कहा बहुत सरल बात है, इसको इम्प्लीमेंट करना। तो वो आश्चर्यचकित हो गए, कैसे? हम कहा कि आपके बिहार विधानसभा ने ही ये विधेयक पारित किया था, बिहार आरक्षण अधिनियम, जिसके तहत बिहार सरकार के कर्मचारी और पदाधिकारियों को वो लाभ मिल रहा है और वही लाभ दिलाने की बात है। तो ऐसी स्थिति में उसी हूबहू उसी को विधेयक ला कर करके उसको पारित कराया जाए, अथवा उसकी जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया में एक संचिका तैयार कर करके, और वह संचिका जो है, चूँकि अब प्रोन्नति का मामला है, नियुक्ति का मामला है, उसमें वित्तीय मामला जो है वह दिखाई पड़ रहा है और साथ ही साथ जो है वो नियम और नियमावली की बात है। तो ऐसी स्थिति में फाइल को आप अपने स्तर से कार्मिक विभाग और वित्त विभाग को पृष्ठांकित करेंगे और वहाँ से जो आपका मंतव्य आएगा उसके आधार पर आप अग्रेतर कार्रवाई करेंगे। और वैसा ही हुआ, उन्होंने जो है संचिका तैयार करा करके एक नीति निर्धारण के दिशा में वो कार्यक्रम को आगे बढ़ाया और उन्होंने उस संचिका को पृष्ठांकित किया। उस समय वह कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग कहलाता था, जो आज की तारीख में सामान्य प्रशासन विभाग कहलाता है। तो वो उन्होंने कार्मिक विभाग को ही भेजा और उसके बाद वह फिर वित्त विभाग को गया और उसके बाद लॉ डिपार्टमेंट को गया और ये सारी प्रक्रियाओं को पूरा करते हुए हमारे उदय नारायण चौधरी जी ने यह कार्य को अंतिम रूप दिया और वहाँ इसका कार्यान्वयन यानी बिहार आरक्षण अधिनियम का कार्यान्वयन सुनिश्चित किया गया। बिहार आरक्षण अधिनियम ये नियुक्ति एवं प्रोन्नति के दिशा में वह लाभ देने के दृष्टिकोण से उसमें नीति निर्धारित पहले से ही थी, जो कि बिहार विधानसभा के लेवल से ही, स्तर से ही वह जो है कार्यान्वयन सुनिश्चित किया गया था। अब हम लोग आते हैं कि इतनी बड़ी बात बिहार विधानसभा में हुई, लोगों को सुन करके आश्चर्य होगा कि बिहार विधानसभा जो है अन्य बिहार सरकार के प्रशासनिक विभाग के कर्मियों और पदाधिकारियों के लिए ये नीति निर्धारित पहले से की गई थी, तो फिर बिहार विधानसभा सचिवालय के कर्मी और पदाधिकारियों के लिए क्यों नहीं थी? ऐसी स्थिति में सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि उदय नारायण चौधरी जी का जो विजन है, दूरदृष्टि है, पक्का इरादा है, जो वह ठान लेते हैं वो कार्यक्रम को संपादित करके ही रहते हैं, उसका कार्यान्वयन सुनिश्चित करके ही वह जो है अंतिम पायदान पर पहुंच करके ही वह अपना कार्यक्रम को पूरा करते हैं।
जी जी, मैं एक सवाल आपसे जानना चाहता हूँ सर कि आ, उन्होंने इम्प्लीमेंट करवाया नौकरियों में पदोन्नति और प्रमोशन को लेकर के, लेकिन इससे कितने लोगों को फ़ायदा हुआ, कितने दलित पिछड़े को फ़ायदा हुआ इससे?
हाँ, मैं आपको बता दूं, पॉपुलेशन के अनुसार जो है अनुसूचित जाति का जो जनसंख्या है वो उन दिनों जो है उसका रिजर्वेशन चौदह परसेंट हुआ करता था और दस परसेंट अनुसूचित जनजाति को। अब आप समझ सकते हैं कि चौदह परसेंट अनुसूचित जाति और दस परसेंट अनुसूचित जनजाति, बाद में वह जो है पॉपुलेशन के आधार पर, जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जाति के लिए 16 परसेंट हुआ और जनजाति के लिए एक परसेंट हुआ। और जहाँ तक बीसी और ईबीसी और वीमेंस महिला के लिए रिजर्वेशन की बात है तो वह रिजर्वेशन भी जो है वो पॉपुलेशन के आधार पर ही निर्धारित था और बीसी के लिए जो है वह 18 परसेंट था और फिर महिलाओं के लिए तीन परसेंट था। और उससे आगे बढ़ते हैं तो आपको जो है ईबीसी के लिए भी 12 परसेंट आरक्षण निर्धारित था। अब जहाँ तक कर्मचारियों और पदाधिकारी कितने कार्यरत थे, चूँकि ये तो पॉपुलेशन की बात हुई, दूसरी बात ये आरक्षण प्रतिशत की बात हुई। अब जहाँ तक आपका प्रश्न है कि कितने लोग लाभान्वित हुए, तो इसका तो आंकड़ा जो है जिस तरह से आप पूछ रहे हैं तो एक एग्जैक्ट आंकड़ा तो नहीं बताया जा सकता है, लेकिन हाँ एक टेंटेटिव आंकड़ा तो ज़रूर बताया जा सकता है कि अगर 14 परसेंट शेड्यूल कास्ट का था अनुसूचित जाति का और 10 परसेंट अनुसूचित जनजाति का, तो ये देखना होगा कि कितने लोग उन दिनों जो है नौकरियों में थे।
जी जी।
तो उसको यह मान करके चला जा सकता है कि जो लिटरेसी रेट है वो एटलीस्ट 50 परसेंट उनको मान के चला जा सकता है।
जी जी।
और 50 परसेंट के आधार पर अगर 50 परसेंट उनके समुदाय का लोग अगर सरकारी नौकरियों में हैं तो निश्चित रूप से उस आरक्षण प्रतिशत का 50 परसेंट तो निश्चित रूप से अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े वर्ग और महिला वर्ग को उसका लाभ मिला होगा।
जी जी।
इससे इनकार नहीं किया जा सकता है।
जी जी। ये तो बात हुई नौकरियों में प्रमोशन की। अगर बात करें कि इसके अलावा उन्होंने और कौन से काम किए तो
हाँ, इसके अलावा भी उन्होंने काम किया है और वो काम है जैसे एकल पद की बात है। एकल पद पर जो है माननीय सर्वोच्च न्यायालय का भी ये जजमेंट आया था, रूलिंग था, एस्टैब्लिश्ड प्रिंसिपल था कि एकल पद पर आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। ये मैसेज समाज में चला गया। तो ऐसी स्थिति में हमारे ये उदय नारायण चौधरी जी ने एक डिसीजन लेने की बात सोची कि भाई अगर एकल पद पर आरक्षण नहीं है तो फिर कभी भी एकल पद पर जो है अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़े जाति, इन लोगों को उसका लाभ नहीं मिलेगा। तो उन्होंने एक रूलिंग को अध्ययन करवाया। रूलिंग के अध्ययन के बाद उसमें यह बात पाई गई कि चक्रानुपाती, जिसको अंग्रेजी में रोटेशन की बात कहेंगे, तो जो रोटेशन का मतलब हंड्रेड पॉइंट रोस्टर, तो उन दिनों जो है पहले पहला रोस्टर बिंदु शेड्यूल कास्ट के लिए होता था, दूसरा जनरल के लिए होता था, तीसरा जो है जनरल के लिए होता था, चौथा फिर शेड्यूल कास्ट के लिए होता था, लेकिन उसके बाद यह परिवर्तन होकर के फिर ये हो गया दूसरा पद शेड्यूल कास्ट के लिए, फिर आठवां पद शेड्यूल कास्ट के लिए, फिर उसके बाद ये परिवर्तन होकर के चौथा पद शेड्यूल कास्ट के लिए, चौथा पद का मतलब चौथा रोस्टर हो गया, और उसके बाद दसवां रोस्टर जो है शेड्यूल कास्ट के लिए।
जी जी।
तो ये हो गया रोटेशन की बात कि पहला अगर वो पद सामान्य वर्ग को मिला तो दूसरा शेड्यूल कास्ट को मिलेगा, तीसरा सामान्य को मिलेगा, चौथा सामान्य को मिलेगा। फिर इस तरह से चक्रानुपाती के अनुसार शेड्यूल कास्ट को उसका लाभ मिलेगा।
लेकिन ये मिलता नहीं था पहले।
पहले मिलता नहीं था, लोगों को जानकारी की अभाव थी और लोग जो है कि माननीय न्यायालय का, माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जजमेंट का अध्ययन करते तब ना उसके संबंध में ये अपने लाभ लेने की बात करते हैं। तो इस दिशा में उदय नारायण चौधरी जी ने एक आदेश भी निर्गत करवाया था जिसके तहत जो है उनको रोटेशन में लाभ मिलने की बात की गई। अब जहाँ तक कितने को लाभ मिला ये प्रश्न आप करेंगे तो ये प्रश्न ऐसा है कि एकल पद अगर कहाँ है इसको यह
नहीं, मैं ये प्रश्न नहीं करूँगा सर, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है कि जहाँ पे रोस्टर में रोटेशन नहीं था तो अगर उसी को इम्प्लीमेंट करवा दिया गया तो ये अपने आप में एक बड़ी बात है, बड़ी उपलब्धि है दलित समाज के लिए, पिछड़े लोगों के लिए।
हाँ, इसके साथ एक और चीज़ बताना चाहूँगा। बहुत सारे विभाग ऐसे थे, या चाहे आप शैक्षणिक संस्थानों में प्रोफेसर की बात करें, है ना, या फिर चाहे मेडिकल कॉलेज की बात करें, जनरल कॉलेज की बात करें, टेक्निकल कॉलेज की बात करें, तो वहाँ पर आपको एकल पद को ही ट्रीट किया जाता था। जैसे पथ निर्माण विभाग में भी एक इंजीनियर इन चीफ का पद हुआ करता था, भवन निर्माण विभाग में भी इंजीनियर इन चीफ का पद हुआ करता था। उन दिनों ग्राम अभियंत्रण संगठन कहलाता था, जो ग्रामीण विकास विभाग उसका प्रशासी विभाग होता था। ऐसी स्थिति में मैं यह क्लियर करना चाहता हूँ कि इसको फिर एकल पद को जो है ये लाया गया, इसका संशोधन, और जिसमें ये कहा गया कि जितने भी एक विभाग से संबंधित जो है उसको सबको एक जगह जो है समेकित रूप से वो एकत्र मतलब एकत्रित कर करके और उस पर फिर रिजर्वेशन का लाभ दिया जाए। इस पर भी जो है यह बात आई, इस पर भी आदेश निर्गत हुआ और कई एक एकल पद को जो है मिला करके और उस पर भी रिजर्वेशन की बात आई और लोगों को मिला। जैसे मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर की बात है, एचओडी की बात हुई या टेक्निकल डिपार्टमेंट के इंजीनियर इन चीफ की बात हुई, तो इन सबों पद को जो है एक समेकित रूप से एक कर कर करके और उस पर का रिजर्वेशन का लाभ उदय नारायण चौधरी जी ने दिलाया, जो समाज के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि कही जाए और जिसका कि लोगों को यह जानकारी नहीं थी। और इस जानकारी तब हुई जब हमारे उदय नारायण चौधरी जी ने इस दिशा में हमारे दलित समुदाय को पिछड़े वर्ग को इसका लाभ दिलाने में सफलता प्राप्त की।
जी जी जी। सर, आमतौर पे हम देखते हैं कि उदय नारायण चौधरी जी जब भी एक किसी पब्लिक मीटिंग में जाते हैं तो आज के दौर की बात करते हैं कि जो हमने इम्प्लीमेंट किया लड़ कर के जो आरक्षण लिया, लेकिन जो मौजूदा सरकार है वो उसे ख़त्म कर रही है। नौकरियों में प्रमोशन की बात तो शायद ख़त्म कर दी गई है।
जहाँ तक बिहार सरकार की बात है, मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत सारे माननीय सर्वोच्च न्यायालय, माननीय उच्च न्यायालय का जो जजमेंट आए जिसमें प्रिंसिपल डिसाइड हुआ, उसके लाइट में बिहार सरकार की हाथ पैर बंध गई। ऐसा नहीं है कि बिहार सरकार जो है हम लोग के दलित वर्ग के लिए कुछ करना चाहती है, नहीं करना चाहती है। जब ये पता चला कि बिहार सरकार को क्या करना है, तो ऐसी स्थिति में उन्होंने ओपिनियन के लिए लॉ डिपार्टमेंट को फाइल बना करके भेजा गया और उस स्थिति में जो आरक्षण के लाभ देने के दिशा में जो लॉ डिपार्टमेंट एडवोकेट जनरल ने जो ओपिनियन दिया, जो मंतव्य दिया, उस वह मंतव्य बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट और high court के जजमेंट में जो प्रिंसिपल डिसाइडेड थे, जिसको लॉ ऑफ द लैंड कहते हैं, वो उस स्तर पर जो है उसका लाभ देने के लिए बिहार सरकार सजग थी। हाँ, जहाँ तक सरकार के संज्ञान में लाने की बात हुई तो जब पद पर थे स्पीकर के रूप में माननीय श्री उदय नारायण चौधरी जी, उन्होंने उनकी बहुत अहम भूमिका रही और इस अहम भूमिका में जो है ये दलित वर्ग का, यानी मैं ये कहूँगा कि अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्ग को इसका लाभ मिला और सरकार को जो सरकार का जो सहयोग मिला, उस सहयोग के लिए मैं पूरे समाज की तरफ से उनको धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ।
तो ये थे पथ निर्माण विभाग के पूर्व सुपरिटेंडेंट इंजीनियर श्याम कुमार, जिन्होंने बताया कि किस तरह बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर उदय नारायण चौधरी ने दलितों के लिए स्पीकर के पद पर रहते हुए काम किया और नौकरियों में प्रमोशन दिलाने के लिए उनके हक और हुकूक की लड़ाई लड़ी। Yogesh Chakraborty, rad news, Patna.